वर्षों पुरानी कब्ज की समस्या जिसके कारण आंतों में चिपका हुआ जो मल होता है दोस्तों, पेट में पड़ा पड़ा सड़ जाता है, वो आपके शरीर में न जाने कितनी ही बीमारियों को जन्म देता है। कई बार हमारे पेट में इतनी ज़्यादा गैस बनने लगती है कि गैस आपके सीने में चढ़ जाएगी, सर में चढ़ जाएगी या पेट में दर्द करती है। और गैस जो है ना शरीर के बहुत सारे, जैसे कमर में, पेट में बहुत सारी समस्याएँ कर देती हैं, दर्द करती हैं दोस्तों। गैस यहाँ तक कि आपको जिनको लंबे समय से कब्ज की समस्या रहती है ना, उसके कारण आपके शरीर में भारीपन आने लगता है, आलस्य आने लगता है, किसी भी काम में मन नहीं लगता है। तो आज जो आपको नुस्खा बता रही हूँ ना, ये परमानेंट नुस्खा है दोस्तों कब्ज की समस्या का। आप इसे आजमा सकते हो और नुस्खा भी बहुत ही आसान है। इसमें मैं दो तीन तरीके आपको बताऊँगी, जिनमें से कोई भी एक नुस्खा आजमा कर आप अपनी कब्ज की समस्या से छुटकारा पा सकते हो। तो सबसे पहले आप जो सामग्री देख रहे हैं, यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हमारे पास दोस्तों किशमिश। किशमिश को जो है ना दोस्तों पेट के लिए बहुत ही बढ़िया माना जाता है। जिनको भी कब्ज की समस्या रहती है उनके लिए बेहद ही रामबाण होती है। किशमिश आपको कुछ विटामिन सी और विटामिन बी सिक्स देती है। हालाँकि अंगूर के विपरीत इसमें विटामिन ए की कमी होती है। किशमिश में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अन्य फलों से, जो आप फल खाते हैं ना बहुत सारे, उनसे ज़्यादा होती है दोस्तों। इसके साथ साथ किशमिश के अंदर फाइबर की मात्रा अधिक होती है। स्वस्थ पाचन को ये बढ़ावा देती है दोस्तों, आपके हाजमे को ये ठीक करती है और कब्ज को बिल्कुल जड़ से खत्म करती है, रोकने में मदद करती है। तो आपको जो है ना रोजाना कम से कम 20 से 25 किशमिश का इस्तेमाल करना चाहिए। जिनको भी कब्ज की समस्या है ना, चाहे सालों पुरानी क्यों ना हो, वो किशमिश से जड़ से ठीक होती है। तो आपने अगर एक बार में ये नुस्खा कंटिन्यू बताए गए तरीके से आजमा लिया ना, तो आपकी कब्ज का जो है ना परमानेंट इलाज होगा दोस्तों। यहाँ पे आपको सबसे पहले जो किशमिश है इसको खाने का तरीका जानना है। सर्दियों में आप इसे ऐसे भी चबाकर खा सकते हो थोड़ी बहुत मात्रा में, लेकिन इसका जो बेस्ट तरीका होता है ना कब्ज के लिए आप ले रहे हैं, तो इसको आप भिगो कर खाइए। एक मुट्ठी या 20 से 25 किशमिश आप ले सकते हो। बच्चों को दे रहे हैं तो 10-12 किशमिश तक भिगो कर दे सकते हो। भिगोना आपको कैसे है, सबसे पहले तो 2-3 पानी से आपको किशमिश को अच्छे से मसल कर धोना है। उसके बाद में आप इसे साफ पानी में भिगो कर रखना रात भर। सुबह उठेंगे तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है भीग कर। सुबह उठकर आपको इन्हें चबाकर खाना है और साथ में आपको पानी भी पीना है ऊपर से।
तभी आपको फायदा होगा दोस्तों। इसके बाद में जो दूसरा नुस्खा मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ नींबू के साथ में, ये नुस्खा भी बहुत ही बढ़िया होता है दोस्तों। लेकिन क्या होता है, किसी किसी को कोई चीज़ सूट नहीं करती है, किसी किसी को कोई चीज़ सूट नहीं करती है, क्योंकि सबके शरीर की जो तासीर होती है वो अलग अलग होती है। इसलिए आपको जो चीज़ें नुस्खे में इस्तेमाल कर रहे हैं ना, उनका जो असर है वो भी इसी तरीके से जिसके शरीर को जो चीज़ सूट हो जाती है उसी हिसाब से आपको दिखेगा दोस्तों। इसलिए मैं आपको बोलती हूँ, अगर आपको एक नुस्खा असर नहीं कर रहा है तो सप्ताह के बाद में आप दूसरा नुस्खा आजमा कर देख लेना। इस तरीके से आप तो एक आपको नींबू लेना है दूसरे वाले नुस्खे के लिए दोस्तों। एक नींबू आपको रोजाना इस्तेमाल करना है। एक नींबू के साथ में आपको एक गिलास फुल भर के गुनगुना पानी लेना है। गुनगुने पानी का ही इस नुस्खे में इस्तेमाल होगा, ठंडा नॉर्मल पानी आप नहीं ले सकते हो, हल्का सा गुनगुना होना चाहिए। गुनगुने पानी के अंदर नींबू का पूरा रस आपको निकाल कर डाल लेना है। ये नुस्खा आप सुबह सुबह भी ले सकते हो और शाम को भी ले सकते हो। तो जैसे आप इसे सुबह लेना चाहते हैं तो इसमें आपको एक चीज और मिक्स करनी होगी। अगर आप ये नुस्खा शाम को ले रहे हैं तो आपको सिर्फ गुनगुने पानी में एक गिलास डेढ़ गिलास पानी में नींबू ही डालकर लेना होगा रात के खाने के बाद में। जब भी आप ये नुस्खा आजमाएं तो आप इसे भी सात दिन लगातार आजमा कर देखना, दूसरे दिन सुबह से ही पेट साफ होने लगेगा। जैसे मैंने ये नुस्खा शाम के लिए बताया है, अगर आप इसे सुबह उठकर लेना चाहते हैं, शाम को सोने से पहले नहीं लेना चाहते हैं, तो सुबह उठकर आप लेंगे तो आपको इसके अंदर जैसे गुनगुना पानी लेंगे उसमें नींबू का रस डाल लेंगे, उसमें आपको जो है तीन से चार चुटकी काला नमक भी डालना है दोस्तों, सुबह अगर आप इसे ले रहे हैं। और फिर इसे आप पी लेंगे, कम से कम एक से डेढ़ गिलास पानी होना चाहिए। इसको आप उकड़ू बैठ के पीना। ये इस तरह का डिटॉक्स वाटर बन जाता है दोस्तों, जो आपकी आंतों में चिपका हुआ मल रहता है ना, काफ़ी पुरानी कब्ज होती है, उनको बहुत ज़्यादा समस्याएं होती है, वो भी पूरा बाहर कर देता है। एक गिलास गुनगुने पानी में एक नींबू और नमक मिलाकर सुबह खाली पेट लेने से दोस्तों आंतों में शरीर का जो बेकार तत्व बहुत दिनों तक जमा हो जाता है उसको भी ये साफ कर देता है। इसके लिए सिर्फ आपको गुनगुने पानी में नींबू का रस और नमक इस्तेमाल करना है। आप खुद ब खुद महसूस कर पाएंगे जब सुबह उठकर आपका पेट अच्छे से साफ हो जाएगा ना, तो अपने आप में फ्रेश महसूस करेंगे। इससे क्या होता है, शरीर में जितने भी टॉक्सिन होते हैं वो पूरे बाहर हो जाते हैं। इस नुस्खे में आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर आप नमक वाला नुस्खा आजमा रहे हैं तो आपको बीपी वगैरह की शिकायत नहीं होनी चाहिए। अगर बीपी की शिकायत है तो आप जो है सिर्फ गुनगुने पानी में नींबू डालकर शाम के समय ले सकते हो दोस्तों। एक आपको जो है ना नमक डालकर जो नुस्खा लेना है ये लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं करना है। आप इसे एक या दो दिन तक ले सकते हो। इस तरीके से बाद में आप सिंपल नींबू का जो बताया गुनगुने पानी में वो ले सकते हो, या फिर आप किशमिश वाला, जिसको जो नुस्खा सूट होता है वो ले लें दोस्तों। इससे क्या है, पेट बहुत अच्छे से साफ होता है, पूरी गंदगी बाहर हो जाती है पेट की, और इससे आपके पेट में गैस बननी भी कम हो जाएगी, जो पेट में भारीपन रहता है वो भी खत्म हो जाएगा, और साथ के साथ जो आपको भूख वगैरह नहीं लगती है, पेट फूलता है, उन सारी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। इसके साथ साथ मैं आपको एक नुस्खा और बता रही हूँ, क्योंकि क्या होता है किसी को किशमिश नहीं खानी होती है, किसी को नमक नहीं खाना होता है, किसी को नींबू नहीं खाना होता है, तो आप ये वाला नुस्खा आजमा सकते हो। ये जो नुस्खा है ये भी पूरी तरह से घरेलू रहेगा दोस्तों। जैसे कि आप डेली दूध अपने घर में लेते ही होंगे दोस्तों, क्योंकि दूध अपने आप में ही संपूर्ण आहार होता है, बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को ये लेना भी चाहिए। लेकिन दूध जब आप लेते हैं तो एक सावधानी बरतें, इसको अच्छे से गर्म करके बॉईल करके लें। उसके बाद में आप जो है इसको इतना ठंडा कर लें कि हल्का सा गुनगुना रह जाए, इसका टेम्परेचर इतना कम आ जाना चाहिए। फिर आपको क्या करना है, इसके अंदर एक चम्मच देसी घी डाल लेना है और अच्छे से मिक्स करना है, दो बर्तन की सहायता से पलट पलट कर अच्छे से तरड़े लगाने हैं इसके अंदर। और फिर आप इस दूध को जो है शाम को सोने से पहले पी सकते हो। कब्ज के लिए आप कोई भी नुस्खा आजमाते हैं, अगर आपको हमेशा ही कब्ज रहती है तो आपको डॉक्टर की राय भी ले लेनी चाहिए, ये किस कारण से होती है दोस्तों। अगर आपको कभी कभार होती है इस तरीके की समस्या तो आप जो है ये नुस्खे सप्ताह भर तक आजमाएं, आपको जो है कब्ज का परमानेंट इलाज मिल जाएगा दोस्तों, फिर कब्ज नहीं होती है। लेकिन कब्ज का कारण सबसे बड़ा ये होता है कि हमारा जो खान पान होता है वो सही नहीं होता है दोस्तों। कभी तली हुई चीज़ें खा लेते हैं, कभी मसाले वाली या फिर कभी अन्य चीज़ें, तो उसके कारण हो जाती है। तो नुस्खे आजमाएं, ठीक हो जाएंगे आप। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।